पार्किंग एट ओनर्स रिस्क लिख देने से वाहनों के चोरी होने या उन्हें नुकसान होने पर नुकसान की भरपाई से मुकरा नहीं जा सकता। माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा हालिया हालिया पारित न्याय निर्णय Taj Mahal versus United India Insurance Limited के मामले में न्यायमूर्ति एम शांतनु गौदर और न्यायमूर्ति अजय रस्तोगी की बेंच द्वारा यह व्यवस्था दी गई है कि यदि होटल में पार्क किया गया वाहन चोरी होता है या उसे कोई नुकसान होता है तो संबंधित होटल को उसकी क्षतिपूर्ति करनी ही करनी होगी। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना एडवोकेट अजय शर्मा आपका स्वागत करता हूँ आप ही के अपने चैनल law Awareness में। आज के इस video को देखने से बहुत से आम भारतीयों को जरूर से राहत मिलेगी जो कि जाने अनजाने होटल या किसी व्यापारिक प्रतिष्ठान मालिकों की मनमर्जी के शिकार हुए होंगे। आमतौर पर देखने में आता है कि जब भी कोई व्यक्ति होटल में जाता है तो अपना वाहन या तो पार्क करता है अथवा होटल के दरबान को जैसे वो चाबी दे जाते हैं तो उस तरह से चाबी दे करके चला जाता है और वह वाहन पार्क कर देता है। तो ऐसी स्थिति में दोनों ही स्थितियों में वाहन मालिक को पार्किंग टैग दिया जाता है जिसे वाहन मालिक दिखाकर अपना वाहन वापस से प्राप्त करता है। लेकिन अक्सर आपने देखा होगा कि होटल की पार्किंग अथवा पार्किंग टैग पर होटल संचालक द्वारा अपना दायित्व यानी अपनी जिम्मेदारी को नकारने संबंधी एक नोटिस जरूर लिखा होता है कि जैसे कि पार्किंग एट ऑनर्स रिस्क, यानी वाहन चोरी या क्षतिग्रस्त होने की स्थिति में होटल प्रबंधन उसके लिए उत्तरदायी नहीं होगा, अपने वाहन की रक्षा स्वयं करें, वाहन मालिक सतर्क रहें। इस प्रकार के वाक्य आपने अक्सर होटल पार्क, होटल पार्किंग या पार्किंग टैग पर लिखे होते हुए देखे होंगे। तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में वाहन के हो, खो जाने की स्थिति में होटल संचालकों द्वारा ये दायित्व नकारने वाले नोटिस का हवाला देकर के वाहन मालिकों को क्षतिपूर्ति देने से स्पष्ट रूप से इनकार कर दिया जाता है। ऐसी घटनाओं से हर आम व खास व्यक्ति को कभी न कभी रूबरू होना ही पड़ता है। इस समस्या पर सुनवाई करते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट की बेंच द्वारा Taj Mahal versus United India Insurance Limited के मामले में राष्ट्रीय उपभोक्ता मंच यानी नेशनल कंज्यूमर फोरम द्वारा दिए गए निर्णय को गलत ठहराते हुए वाहन मालिक को अनुतोष प्रदान करके उसे राहत दी। माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा यह माना गया कि जब भी वाहन मालिक अपना वाहन होटल में जाने के पश्चात पार्क करता है अथवा होटल स्टाफ वाहन मालिक का वाहन पार्क करवाता है तो होटल में वाहन पार्किंग रहने के समय पर यदि वाहन की चोरी हो जाती है या वह क्षतिग्रस्त हो जाता है तो उस स्थिति में होटल संचालक व होटल स्टाफ इस क्षतिपूर्ति के लिए उत्तरदायी होंगे, क्योंकि जैसे ही वाहन मालिक ने होटल में अपना वाहन पार्क करके वाहन की चाबी होटल स्टाफ को सुपुर्द कर दी, वैसे ही वाहन मालिक व होटल प्रशासन के मध्य ये ये मान के चलिए बेलमेंट इस तरह से जैसे एक अमानती के रूप में नहीं होता है क्या, एक अमानत के रूप में उसको दे दी जाती है, तो वो उसकी जिम्मेदारी होटल प्रबंधन की हो जाती है। ये एक प्रकार से होटल प्रबंधन और कस्टमर के बीच में एक संबंध को स्थापित करता है। और इस सिद्धांत को एक सरल उदाहरण द्वारा मैं समझाता हूँ कि बेलमेंट अथवा अमानती का सिद्धांत ठीक उसी प्रकार का संबंध होता है जैसे कि आपने अपना गहना या रुपया शादी में बाहर जाते हुए अपने किसी रिश्तेदार को सुपुर्द कर दिया और अपना रुपया या गहना आपके रिश्तेदार ने बतौर अमानती अपनी तिजोरी में रख लिया और आप बतौर अमानती अपना सामान उसके पास में रखवा करके चले गए। जब आप वापस आकर के अपना सामान अपने रिश्तेदार से वापस मांगते हैं तो उस रिश्तेदार को आप द्वारा उसे बतौर अमानती संभलाया गया सामान वापस से लौटाना होता है। उसको ये कहकर के नहीं बच सकता कि वह कोई चौकीदार नहीं है कि आपके सामान की चौकीदारी करना या आपके सामान अमानती रखवाने का उसने कोई शुल्क या पैसा आपने उसको नहीं दिया या आपसे उसने नहीं लिया, या आपने अपनी मर्जी से सामान उसके पास रखवाया था, उसने सामान की कोई जिम्मेदारी नहीं ली थी। आपका सामान आपके रिश्तेदार से खो गया, इसलिए आपका सामान वापस नहीं मिल सकता। ये इस तरह के एक्सक्यूजेज के लिए बिल्कुल स्पष्ट रूप से माननीय सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया, इनको सिरे से खारिज कर दिया। यहाँ जब आपने ये मान के चलते हैं कि जैसे अब आपने अपना सामान अपने रिश्तेदार के पास में रखने के लिए उसको दिया, उसने सामान तिजोरी में रख लिया, वहीं आपके और रिश्तेदार के बीच में बेलमेंट अथवा अमानती के संबंध स्थापित हो गए और इन संबंध के स्थापित होते ही आपका रिश्तेदार इस बात के लिए पाबंद हो गया कि वह आपके सामान की रक्षा करेगा और आपके वापस मांगने पर आपका सामान भी आपको सुरक्षित रूप से सुपुर्द भी करेगा। यदि वह सामान ऐसे में चोरी हो जाए या क्षतिग्रस्त हो जाए, जब तक कि आपका रिश्तेदार ये साबित ना कर दे कि उसने आपके सामान की रक्षा सद्भावी रूप से की थी, लेकिन फिर भी वह चोरी या क्षतिग्रस्त हो गया, तब आपका रिश्तेदार सामान आपको सुरक्षित लौटाने के लिए बाध्य होगा। इसी प्रकार से यदि अगर आपका कोई भी वाहन चोरी हो गया है या क्षतिग्रस्त हो गया है, जबकि होटल प्रबंधन ने या किसी भी व्यवसायिक प्रतिष्ठान ने उसकी जिम्मेदारी ले ली थी, उसकी चाबी रख ली थी या उसको आपसे पार्क करवाया था प्रॉपर जगह पे, तो वो ये कहकर के यदि उसके किसी भी प्रकार का नुकसान हो जाने पर ये नहीं कह सकता, ये कहकर के नहीं बच सकता कि साहब ये उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है, वो पार्किंग एट ऑनर्स रिस्क, ये नहीं कह सकता। दोस्तों, इसमें एक समझने वाली बात यह है कि यदि मान लेते हैं आपके ने आपके किसी रिश्तेदार के पास में अपना सामान रखवा दिया, बतौर अमानती रखवा दिया, और वहाँ पर जैसे कि कोई भी दुर्घटना हो जाती है, दुर्घटना का शिकार हो जाते हैं, जैसे कि मान लेते हैं आग लग जाती है, भूकंप आ जाता है या कोई भी प्राकृतिक आपदा के कारण सामान को अगर कोई नुकसान हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में आपका रिश्तेदार आपके सामान की क्षतिपूर्ति को देने के लिए या आपकी भरपाई करने के लिए बाध्य नहीं होगा। उसी प्रकार से होटल में पार्क किया गया वाहन चोरी या क्षतिग्रस्त हो जाए तो जब तक होटल प्रशासन युक्तियुक्त सावधानी बरतने का स्पष्ट कथन नहीं कर दे या प्रूव नहीं कर दे कि उन्होंने तो अपनी तरफ से बिल्कुल प्रॉपर चौकसी रखी थी या प्रॉपर उन्होंने ध्यान रखा था, तो ऐसी स्थिति में वो फिर बाध्य नहीं होगा।
यहाँ होटल प्रशासन पर कठोर दायित्व का सिद्धांत लागू होता है। उसे सभी औपचारिकताएँ और सतर्कता बरतनी होगी वाहन की रक्षा के लिए। होटल में वाहन पार्क करने की स्थिति में होटल प्रशासन व आपके मध्य संविदा की धारा एक सौ बावन के अंतर्गत संबंध स्थापित हो गया है कि आपका वाहन अमानती अथवा बेलमेंट है और उसकी सुरक्षा होटल प्रशासन को करनी ही होगी। मात्र पार्किंग टैग या पार्किंग स्पेस पर दायित्व नकारने संबंधी नोटिस चस्पा करके वह अपने दायित्व से नहीं बच सकता। यहाँ वाहन चोरी होने या क्षतिग्रस्त होने की स्थिति में होटल संचालक पर दो नियम लागू होते हैं। पहला, बीमाकर्ता और दूसरा, प्रथम दृष्टया लापरवाही का। जब तक होटल प्रशासन युक्तियुक्त सावधानी व तत्परता सिद्ध नहीं करेगा, वह अपने दायित्व से नहीं बच पाएगा। कहने का तात्पर्य यह है कि होटल मालिक हुए नुकसान की भरपाई करने के लिए कानूनन मजबूर होंगे। होटल प्रशासन पार्किंग एट ऑनर्स रिस्क के टैग को आगे करके अपने दायित्व से पीछे नहीं हट सकता, न ही स्वयं को यह कहकर के बचा सकता है कि पार्किंग हेतु अतिरिक्त शुल्क वाहन मालिक ने अदा नहीं किया तो वह नुकसान प्राप्त करने का अधिकारी भी नहीं है, यह नहीं कह सकता। ऐसे ही जैसे ही मान लेते हैं, जैसे ही वाहन होटल में पार्क होता है, वाहन मालिक व होटल संचालन के मध्य बीमाकर्ता के संबंध स्थापित हो जाते हैं। होटल का स्टाफ या मालिक अपने दायित्व से नहीं बच सकता जब तक कि वह स्वयं को निर्दोष होने के संबंध में साक्ष्य प्रस्तुत ना कर दे। माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा उक्त न्याय निर्णय में संविदा की संविदा अधिनियम की धारा 148, एक सौ उनचास, एक सौ पचास, एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन का संक्षिप्त स्पष्टीकरण देते हुए जोर दिया है कि एक बार बेलमेंट के संबंध यदि वाहन मालिक व होटल मालिक में स्थापित हो गए तो किसी भी प्रकार से होटल संचालन अपने दायित्व से नहीं बच सकता। तो व्यूअर्स, माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा हालिया पारित न्याय निर्णय द्वारा आम आदमी को बहुत बड़ी राहत दी जा करके होटल संचालकों को गैर कानूनी मनमर्जियों पर लगाम कसी गई है। मात्र दायित्व नकारने के टैग का हवाला देकर होटल मालिक स्वयं को नहीं बचा सकते। आपका अधिकार है कि आप स्वयं को हुए नुकसान की भरपाई होटल मालिक से बेझिझक वसूलें व उन्हें उनकी लापरवाही का सबक सिखाएँ, ताकि आपकी मेहनत की कमाई को कोई हजम ना कर सके या हड़प ना कर सके। तो दोस्तों, अपने अधिकारों के प्रति सतर्क रहें व अपडेट रहें। आपके अपने चैनल Law Awareness में मेरे साथ आपकी व आपके आसपास के लोगों को कानून की नई नई जानकारी उपलब्ध कराने के लिए वीडियो को शेयर करें। वीडियो यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। दोस्तों, साथ ही एक अनाउंसमेंट भी है कि यदि आपको हमसे किसी भी प्रकार की कोई लीगल हेल्प या लीगल एडवाइस चाहिए तो ऑनलाइन आप बुकिंग कर सकते हैं और उसका शुल्क हमने बहुत ही कम रखा है, तीन सौ दस रुपये मात्र। आपका कोई भी जो भी आपका पेमेंट मोड है, Paytm, google pay, phonepe या किसी भी तरह से आप ऑनलाइन बुक करके हमसे अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। और ऐसे में आपको पंद्रह से बीस मिनट, पच्चीस मिनट दिया जाएगा, ज़रूरी हुआ तो ज़्यादा भी दिया जाएगा। और जब आप एक बार बुक कर लेंगे तो साथ में जो भी आपका पेमेंट मोड रहेगा, उस पेमेंट मोड के अनुसार आप पेमेंट के साथ में एक जो रिमार्क आता है कि क्या, किस रिमार्क के साथ में हम किस वजह से भेज रहे हैं, उसके अंदर आप अपना नंबर दें और नंबर देने के बाद में हमारी तरफ से आपको शाम को पाँच से लेकर के नौ बजे के बीच में कभी भी कॉल आ सकता है। हम लोग कॉल करेंगे, आप लोगों को कॉल नहीं करना है। तो इस तरह से आप लोगों की मैं लीगल हेल्प भी कर सकूंगा और जो भी जो भी होगी आपकी समस्या उसका समाधान करने का समाधान करने की कोशिश मैं और मेरी टीम पूरी पूरी करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो और मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी प्रकार की जानकारियां लगातार प्राप्त करते रहने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।